यहां पर है, चलिक करते हैं करने के लिए तो यह उनपैक हो रहा है, डाटा को उनपैक करना है इंग्लिस तो कोई जॉब को अचा ले, जिस राइंगुज में आप यूज करना चाहते है, हिंदी, इंग्लिस, पता नहीं हिंदी है के नहीं, चलिए इंग्लिस रही इंग्लिस पर OK करता है उसके अधि यहाँ पर एंग्र कर लिजे टाम करेंडिशन को फिर यहाँ पर यह सब दिया गया है फिर et accuse Axe मे जाते है फिर Program file 26 कंदर यहां पर ίह पर इहां पहरा हो तो अब यहां पर Click करते हैrow इचेंश करना है तो यहां आप यहां पर चेंश कर सकते हैं यहां पर इसका Space i 당vat 346 PFP और dfc++ तो इसमें थोज़ा टाइम लाएगा तो यहां भी देखिए complete the dfc++ 5.11 set of wizard तो यह install हो गया है और यहां भी देखिए यह इसका icon create हो गया है तो अब चली क्लिक करते है finish पे उसके आद इसको close कर देते है तो यहां पे यह आगया है देखिए as include तो int main यह इस तरह है तो यहां पे देखिए आप जो language आपको अच्छा लगता है जिस language में आप प्रीफर करते हैं इसको आप सेर्ट कर सकते है तो यहां पे English language में हम लग family है रहे हैं तो English selected है तो सही है अब इस पर click करते है next पर यहां पे देखिए और जो आपको font जो भी चाहिए आप दे सकते हैं और color में classic plus चलिए इसको tunate कर जाते है तो यह देखिए और tunate करेंगे तो इस तरह से आएगा ठीक है और यह बस तरह है matrix और यहां पे classic में इस तरह का white आएगा GSS hacker है फिर यहां पे borderland में select करते हैं तो इस तरह आएगा है चलिए यहां पे classic plus देते हैं अच्छा अब यहां पे new lock, Chrome यहां पे जो भी icon आप select करना चाहते हैं वो select कर सकते हैं चलिए blue को ही select करते हैं अब यहां पे click करते हैं next पे फिर यहां पे click करते हैं okay पे तो यहां पे यह open हो गया है यहां पे दीखे tdmgc compiler यह है 4.9.2 यहां पे और इसके यहां पे आपको जाना पड़ेगा file में file में जाके project पे click करते हैं तो यहां windows application console application इस वीडियो में यहां पे click करते हैं तो यहां पे click करते हैं okay अब यहां पे file यह है ठीक है अब यहां पे save कर दाते हैं तो यहां पे देखें यह सब by default इसको window है अनो तो यहां पे अप क्या करना है simple site को print करने को program लिखते हैं अगर आपको यह अच्छा नहीं रखता है तो आप इसको हटा सकते हैं कोई जोरी नहीं पहले इस तरह कोई कम बसर ही नहीं है और यहां पे return को भी आप वड़ा सकते हैं और चाहें तो यहां पे लिखते हैं print a function यहां पे हम print कर रहे हैं hello plants अब यहां किया है तो यहां पर क्या करते हैं execute करना तो यहां पे compile करने के लिए अब यहां पे इसको एक्सेक्विट करना और इसको इसको डिस्प्ले करने के तो यहां पर डिस्प्ले होला है hello plants यहां पर डिस्प्ले होला है तो यहां पे आपका return यह सब important नहीं है अगर आप program को और छोटा करना चाहते हैं simple करना चाहते हैं तो इस header file कभी अभी चोड़त नहीं है ठीक है int main यहां पिर से आपको execute करके दिखा दें देखें सब्सक्राइब यह output आ रहा है अगर आपको दो नंबर को आइड करना है तो अचलिए इसका एक program लिख देते हैं एक और program दो नंबर को आइड करने का int यहां पर ले रहते है a, b, sub ठीक है उसके आद यहां पे printer function यहां पे enter to number ठीक है उसके आद इसकानफ function रहता है scan up यहां पे दिखें यह scan up जैसे ही लिखें आप यह सब इसके वारे बतारा है public a and t यह सब यहां पे % d अब यहां पे परहना m % a, m % b पिर यहां पे sum यहां पे sum printer function पिर्ट दे रहा है यहां पे % d यहां पे sum डिस्प्ले होगा और यहां पे sum को पिर्ट करा रहते है यहां पे दो-दो sum अच्छा नहीं लग रहा है इसलिए आप इसको दे रहते है addition of two numbers numbers तो यह दो-दो-दो-दो-दो-दो करने का प्रोग्राम में चलिए इसको पहले compile कर रहते है तो यहां पे क्या रहा s s यहां पे n नहीं है यहां पे a देना था यहां पे किसे compile कर रहे है तो देखें यहां पे कोई error नहीं आया अब यहां पे इसको execute करना तो रंप कर दिए enter to number तो यहां पे 12 इंटर किया यहां पे 12 और 9 को यहां पे output आ रहा है 21 21 तो यह भी अच्छा है editor यहां पे तो इस तरह से हम c++ को use करके प्रग्रामिक देख सकते है तो अगर आपको इस वीडियो से related कोई question है तो comment किजिए जब reply करोंगा तो आज की वीडियो में इतना ही मिलते है new topic के साथ new video thank you